किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं गन्ने में, चाहे वो पौधा गन्ना हो चाहे वो पेडी गन्ना हो, कल्ले कैसे बढ़ाए। किसान भाइयों सबसे बड़ी समस्या है पौधे गन्ने और पेडी गन्ने में जमाव तो हो जाता है, लेकिन किसान भाइयों उसमें फुटाव बिल्कुल भी नहीं हो पाता। आज की वीडियो में आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि ganne me futav ज़्यादा से ज़्यादा कैसे ले, कल्लों की मात्रा कैसे बढ़ाए, टिल्लिंग ज़्यादा से ज़्यादा कैसे हो सके जिससे खेत में ज़्यादा गन्ने बने और पैदावार गन्ने की फसल से बहुत ही शानदार ली जा सके। किसान भाइयों कुछ किसान भाइयों खेत का जो गन्ना है वह पीला भी पड़ रहा है और पत्ते सूखे सूखे से हो रहे हैं, उसके विषय में भी आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, जो आपको इस वीडियो में खाद बताया जाएगा। यदि आप इस खाद का इस्तेमाल कर लेते हैं तो गन्ने का पीलापन भी दूर हो जाएगा और किसान भाइयों गन्ने का जो फुटाव है, गन्ने की टिल्लिंग है, वह भी बहुत ही अच्छी मात्रा में आपको देखने को मिलेगी। मात्र एक हफ्ते के अंदर ही आपके गन्ने का रंग और आपके ganne me futav बहुत ही शानदार आपको देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों वीडियो को आप पूरा देखिएगा तभी आप एक अच्छी और सही जानकारी ले पाएंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, जिससे हमारे चैनल पर आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खेती से संबंधित सारी जानकारी सही समय पर और सही तरीके से ले सके। किसान भाइयों सबसे पहले इस खाद के रूप में आपको लेना है एक बैग यूरिया का। यूरिया यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप इस खाद का इस्तेमाल चाहे पौधा गन्ना हो चाहे वो पेडी गन्ना हो, आप इस खाद का इस्तेमाल पहले पानी पर भी कर सकते हैं और दूसरे पानी पर भी कर सकते हैं। जब भी फुटा होता है पहला पानी देते हैं, दूसरा पानी देते हैं, सीधा दुकानदार के पास जाते हैं, दुकानदार कहता है कि ये डाल दो, ये डाल दो, ये डाल दो। उसे कोई मतलब नहीं है कि आपके खेत में फुटा हो, कल्ले निकले ना निकले, उसे बस मतलब है तो सिर्फ और सिर्फ अपने प्रोडक्ट बेचने से है। जो उसकी दुकान पर प्रोडक्ट आ रही है वे उसको आपको उठा करके दे देगा कि ये डाल दे कि तेरे खेत में बहुत ज़्यादा कल्ले निकल जाएंगे, फुटाव भी अच्छा होगा, रंग भी काला हो जाएगा। लेकिन कुछ नहीं होता किसान भाइयों, आप किसी के बहकावे में मत आइए, दिमाग से खेती करिए, सही समय पर सही खाद का इस्तेमाल करिए, सही समय पर सिंचाई करिए और सही समय पर सही तरीके से निराई गुड़ाई का ध्यान रखिए। किसान भाइयों सबसे पहले आपको लेना है एक बैग यूरिया का। इसी के साथ आपको लेना है मैग्नीशियम सल्फेट। तो हमारा पौधा गन्ना होता है जम जाता है या फिर पेडी गन्ना होता है तो क्या होता है मैग्नीशियम सल्फेट की कमी जरूर होती है। आपने देखा होगा कि गन्ना पीला पड़ना शुरू हो जाता है। और दूसरा किसान भाई होता है फेरस सल्फेट। इन दोनों की कमी यदि आपके गन्ने खेत में है, आप कितने खाद डाल लीजिए, फुटाव के लिए कितने उर्वरक, ग्रोथ प्रमोटर, ह्यूमिक एसिड, सागरिका कुछ भी डालिए, कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्योंकि हमारे खेत में आयरन की कमी है, मैग्नीशियम की कमी है, तो कहाँ से ये सब काम कर जाएंगे। अन्य कोई खाद काम नहीं करेगा। आपको लेना है एक बैग यूरिया का, दस किलोग्राम आपको लेना है मैग्नीशियम सल्फेट और इसी के साथ आपको लेना है दस किलोग्राम फेरस सल्फेट। आपको इन तीनों को अच्छे से मिला लेना है और मिला लेने के साथ ही आपको अपने गन्ने की लाइन लाइन में डलवा देना है।
गन्ने की लाइन लाइन में आपको शाम के समय डलवाना है और रात को लगभग एक दो घंटा रोक देने के बाद आपको अपने खेत में पानी भर देना है। आप अपने गन्ने के चाहे पौधा गन्ना हो चाहे पेड्डी गन्ना हो, रात में अपने गन्ने में सिंचाई कर दीजिए। या फिर किसान भाइयों, आप ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले आप सिंचाई कर दीजिए और सिंचाई करने के लगभग एक से दो दिन बाद आप अपने गन्ने की लाइन लाइन में इस खाद को डलवा दीजिए। आपका गन्ना जितना भी पीला पड़ रहा है, फुटाव नहीं चल रहा है, बहुत ही शानदार आपको रिजल्ट मिलेंगे और बहुत ही शानदार तरीके से आपका जो गन्ना है बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा और उसका रंग मात्र एक हफ्ते के अंदर ही आपको नजर आएगा कि आपका गन्ना कितनी ज़्यादा बढ़वार में है, कितनी ज़्यादा ग्रोथ कर रहा है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले पानी पर आप सागरिका, ह्यूमिक एसिड, सल्फर और यूरिया इनकी डोज दे सकते हैं और दूसरे पानी पर इस खाद को यानी कि यूरिया, मैग्नीशियम सल्फेट और फेरस सल्फेट इनको दे सकते हैं। या फिर पहले पानी पर आप इसको दे दीजिए और दूसरे पानी पर आप सागरिका, सल्फर, ह्यूमिक एसिड, यूरिया को दे दीजिए। मतलब यूरिया आप थोड़ा थोड़ा करके दे दीजिए दोनों खाद में, इन दोनों को मिक्स करके। लेकिन ये मैग्नीशियम सल्फेट और फेरस सल्फेट आपको खेत में अवश्य ही डालना है, चाहे आप इसको पहले पानी पर डाल लीजिए चाहे आप इसको दूसरे पानी पर डाल लीजिए। किसान भाइयों, सागरिका, सल्फर, ह्यूमिक एसिड इन सभी के साथ हम फेरस सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट को नहीं मिला सकते, इसलिए आपको इन दोनों का इस्तेमाल अलग अलग करना है। आप हमारी एक और नई वीडियो दे सकते हैं फुटाव के लिए हमने खाद बताया हुआ है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको भी देख सकते हैं। आप उस वाले खाद को है तो पहले लगा लीजिए, इसको बाद में लगा लीजिए पहले दूसरे पानी पर, या फिर उस इसको पहले पानी पर लगा लो, उसको दूसरे पानी पर लगा लो। यानी कि आपको इन दोनों खादों को लगाना है और लगाने के बाद एक हफ्ते के अंदर ही अपने खेत में रिजल्ट देखेगा कितना शानदार आपको देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।